दोस्तों, आज इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं, अगर आप लोग डिफ़ॉल्टर हो, आप लोगों को डरने की ज़रूरत नहीं है। ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए बना रहा हूं, डर जो है पूरा खत्म कर देने वाला हूं इस वीडियो के थ्रू। तो वीडियो पूरा देखिए ध्यान से, पूरा एंड तक बिना स्किप किए हुए। दोस्तों, अगर आप लोग नए हो, अभी तक सब्सक्राइब बटन प्रेस नहीं किए हो, तो सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें। इससे क्या होगा, जो भी लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा इंस्टेंटली आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। दोस्तों, आप लोगों ने टाइटल और थंबनेल में देखा कि वहां पर लिखा था डिफॉल्टर्स जो भी हो आप लोग, आप लोगों के मन के अंदर जो भी डर है वो खत्म हो जाएगा, डरने की जरूरत नहीं है। बिग अपडेट, आखिर ये बिग अपडेट है क्या? देखिए, यहाँ पर कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है कि आप लोगों को कोई ऑफिशियल अपडेट सुनाने वाला हूँ उससे आप खुश हो जाओगे, लेकिन आप लोगों को कुछ इंटरनल चीज़ें बताऊंगा जो कि आप लोगों को जानना जरूरी है। नॉर्मल सी बात है, यहाँ पर लोगों को पता नहीं होता है कि अगर आप लोग डिफॉल्टर हो गए हो, आप लोगों के साथ कंपनी बहुत ज़्यादा जो है परेशान करते हैं, आप लोगों के मन के अंदर डर बैठा देते हैं, आप लोग उससे निकलना चाहते हो लेकिन निकल नहीं पाते हो, और ये जो है सिलसिला जो है चलता ही जाता है। आप लोग जब तक रिपेमेंट नहीं कर पाओगे तब तक आप लोग चैन से सो नहीं पाओगे, ठीक है, चैन से जो है आप लोग काम नहीं कर पाओगे, कोई भी चीज़ आप लोग सही सही चीज़ें कर नहीं पाओगे। जब भी आप लोग कोई काम करोगे या फिर जो भी होगा, आप लोगों के दिमाग में एक ही चीज़ घूमता रहेगा, भाई ये मैंने लोन लिया था, डिफॉल्ट कर गया हूँ, इतना हैरेसमेंट करके रख दिया है, घर पे बार बार आ रहे हैं, कॉल्स कर रहे हैं, एसएमएस कर रहे हैं, legal notice पे legal notice भेज रहे हैं। मतलब स्ट्रेस, डिप्रेशन और एक क्या है कि आपके मन में एक बैड इंपैक्ट जो है कर देता है, जिसकी वजह से आप लोग कोई भी काम सही तरीके से कर नहीं पाते हो। यहाँ पर आप लोगों को वो अपडेट देने वाला हूँ क्या कि यहाँ पर अगर मानो आप लोग लोन लिए हो और वो लोन क्या है, अनसिक्योर्ड कैटेगरी में पड़ता है, पर्सनल कैटेगरी में पड़ता है, ठीक है, personal loan है। जो भी लोन आप लोगों को दिया है, चाहे पाँच हज़ार हो, चाहे पाँच लाख हो, चाहे उससे भी ज़्यादा हो सकता है, अगर आप लोगों ने कोई भी वहाँ पर डिपॉजिट नहीं रखा है, मतलब कोई भी गिरवी नहीं रखा है वहाँ पर, ठीक है, डिपॉजिट नहीं, वहाँ पर कोई भी मॉर्गेज अगर नहीं रखा है, गोल्ड, लैंड, प्रॉपर्टी, होम, अगर कोई भी ऐसा चीज़ वहाँ पर रखा नहीं है, तो आप लोगों को यहाँ पर डरने की कोई ज़रूरत है ही नहीं, चाहे कोई भी एप्लीकेशन हो, चाहे कोई भी कुछ भी हो, ठीक है, जितना भी बड़ा लोन एप्लीकेशन हो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है यहाँ पर। अगर आप मानो रिपेमेंट कर नहीं पा रहे हो, अभी आपके पास बहुत सारे लोगों को देखने को मिलता है, कमेंट करते हैं मेरे पास पैसा ही नहीं है, मैं पेमेंट ही नहीं कर पा रहा हूँ, मैं क्या करूँ, कैसे बचूँ इससे। देखिए, यहाँ पर बचने का तरीका एक ही है कि आप लोगों को कॉल्स, एसएमएस, legal notice जो भी है उसको इग्नोर करते जाना है जब तक आपके पास पैसा नहीं आ जाता है। पैसा बिल्कुल भी नहीं है तो आप लोगों को लाइफ टाइम के लिए यही चीज़ करते जाना है कि भाई कॉल्स इग्नोर करो, एसएमएस को इग्नोर करो। लेकिन आप लोगों को बता दूं, ये लोन कंपनी सिर्फ डरा कर ही लोगों से पैसा वसूल करते हैं, उससे ज़्यादा कुछ भी करता नहीं है। पर्सनल कैटेगरी में आप लोगों को डरने की ज़रूरत नहीं है, चाहे कोई भी लोन एप्लीकेशन हो, ए टू जेड जितना भी लोन एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर है, सभी लोन एप्लीकेशन के बारे में बता रहा हूँ, कोई भी ऐसा स्पेसिफिक नहीं है, सभी जितने भी लोन एप्लीकेशन से आपने लोन लिया है, चाहे मल्टीपल हो, चाहे एक हो, कितना भी हो, आपने लोन लिया है, आप रिपेमेंट नहीं कर पा रहे, तो सिंपल सी तरीका है, यहाँ पर आप लोगों को इग्नोर करना है कॉल्स को, एसएमएस को, legal notice को, या फिर जो भी विजिट आता है आप लोगों से बदतमीजी से बात करता है, वहां पर आप खुद से स्टेप्स ले सकते हो, ठीक है। मतलब ऐसा स्टेप्स नहीं कि भाई उनका हाथ पैर तोड़ दो, ऐसा करना कुछ नहीं है। आप लोगों को अगर लग रहा है कि हाँ वो कुछ गलत कर रहा है, तो आप उसका ऊपर जो है एक्शन ले सकते हो। नियरेस्ट जो है पुलिस स्टेशन में जाके आप कंप्लेंट कर सकते हो। अगर वहाँ पर भी नहीं हुआ तो आप लोग कोर्ट में जाकर डायरेक्टली उनके अगेंस्ट जो है केस फाइल कर सकते हो। आप लोगों का ही साथ मिलेगा यहाँ पर, आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं कि वो कंपनी वाले आप लोगों को बहुत ज़्यादा जो है परेशान करेगा, आप लोगों के ऊपर केस वगैरह कर देगा अगर मैं केस करने जाऊँगा। ये डर अपने दिमाग से निकाल दो। अगर मानो वो लाइसेंस्ड है, एनबीएफसी से मतलब वो एनबीएफसी है, आरबीआई से लाइसेंस्ड है, तो उनका भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है, ठीक है। अगर वो रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो नहीं कर रहा है तो वो खुद इलीगल है, वहाँ पर लीगल वे में आप लोगों से केस कैसे लड़ेगा? अगर आप लोग कोई एक चीज़ वहाँ पर दिखा दोगे, यहाँ पर एक चीज़ तो नहीं है, यहाँ पर हज़ारों चीज़ जो कि उनके अगेंस्ट है, ठीक है। यहाँ पर वो लोग जो काम करते हैं वहाँ पर आप लोग दिखा सकते हो कि ऐसा ऐसा गलत काम ये लोग कर रहे हैं, तो ये लीगल तरीका कैसे हुआ? फ़ोन कॉल हैक करना लीगल तरीका नहीं है, वो इलीगल वे है, ठीक है। फ़ोन हैक नहीं कर सकता, किसी को भी बताया नहीं था कि भाई हम आपका फ़ोन हैक करेंगे, हम आपका एसएमएस रीड करेंगे, हम आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट पे जाके कॉल करेंगे, जो कि एक इलीगल क्राइम है। किसी का पर्सनल डेटा छेड़छाड़ करना वो एक क्राइम के श्रेणी में पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर डरना आप लोगों को नहीं है कि आप लोग डर जाइए कि भाई मैंने लोन लिया था, मेरे को चुकाना पड़ेगा, ये कंपनी जो है मेरे साथ कुछ भी कर सकता है, कुछ भी नहीं करेगा। बस आपके मन में ये ख्याल है, आप लोगों के मन में ये डर बैठा दिया गया है कि ये कंपनी आप लोगों के साथ कुछ करेगा, लेकिन आप लोगों को बता दूं ये कंपनी आप लोगों के साथ कुछ भी नहीं करेगा। इतने सालों से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि पेमेंट नहीं कर रहे हैं, आप लोगों को शायद उनके बारे में पता नहीं है, लेकिन वो बिंदास रह रहे हैं, कोई भी दिक्कत नहीं उनका। वो तीन चार साल से पेमेंट नहीं किया, उनके साथ कुछ नहीं हुआ, आपके साथ क्या होगा? कंपनी चाहता है कि भाई इसको डराओ धमकाओ, जब तक ये डरेगा मेरा फायदा है, एक ना एक दिन वो पैसा वापस करेगा ही, और इसीलिए वो लोग ऐसे काम करते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि उनका जो है लॉसेस हो रहा है ऐसे डराने से, उनका प्रॉफिट ही होता है। अगर मानो डराएगा धमकाएगा, पेनल्टी वगैरह उसमें लगा दिया गया है। बहुत सारे ऐसे कंपनीज है जो कि सेटलमेंट भी नहीं करता है, जो बोला जाता है कि भाई पेनल्टी लगाए उसको पेमेंट करना पड़ेगा। अब इतना डराएगा, इतना लेवल तक डराएगा कि वो पेनल्टी के साथ देने में मजबूर हो जाएगा, इससे प्रॉफिट ही हुआ ना उनको। तो ये चीज़ आप लोगों को समझना है, डर जो है अपने मन से अगर आप निकाल दोगे तो डेफिनेटली गारंटी के साथ बता सकता हूँ आप लोग यहाँ से निकल जाओगे आसानी से, कोई भी आप लोगों को परेशान नहीं कर सकता। अगर मानो आप लोग एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, कोई ऐसा चीज़ जिससे आप लोग डरते हो, ठीक है, मानो कि आप सड़क पे चल रहे हो, ठीक है, कोई कुछ कुत्ते जो है आपके सामने भौंकने लग गए, आपको डर लग रहा है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा भौंकने लगेगा, देखिएगा वहाँ पर आपको डर लगेगा, और डर जितना लगेगा वो भौंकेगा ज़्यादा, या फिर आप लोग अगर भागने लगे तो वो पीछे पीछे भागने लगेगा भौंकते भौंकते। तो आप लोगों को यहाँ पर समझना है कि वो भौंक रहा है क्योंकि आप लोग डर रहे हो, आप भाग रहे हो इसलिए वो आपके पीछे भाग रहा है। अगर आप उसको पीछे भागने के बजाय आप अगर उसको दौड़ाओ तो वो उल्टा दौड़ेगा, वो भौंकेगा नहीं, ठीक है। अगर मानो आप गाड़ी से जा रहे हो, पीछे पीछे कुत्ता जो है भौंकते भौंकते दौड़ रहा है, तो एक बार ब्रेक लगाकर वहीं पर रुक जाओ, भौंकना बंद कर देगा। तो आप लोग समझिए चीज़ को कि भाई मतलब डराने का भी एक तरीका होता है, अगर आप डरोगे तो वो डराएगा, अगर आप नहीं डरे तो वहां पर वो लोग डराएगा किस चीज़ को, किसको डराएगा? अगर आपके मन में डर ही नहीं है तो वो डरा कर करेगा क्या, कैसे डराएगा? मन आपके अंदर डर जाना चाहिए ना, वो डर अंदर ही नहीं जाएगा। आप बोलेगा कि भाई तुमको जो करना है करो, मेरे को डर डर वर नहीं लगता।
तो कैसे डराएगा? बोलेगा भाई बेफालतू में मैं कोशिश कर रहा हूँ, क्या होगा? क्योंकि उनको पता है भाई कंपनी कुछ करेगा नहीं किसी के ऊपर, ठीक है, वो किसी को पता नहीं है। अगर किसी को पता चल जाएगा तो वो नुकसान उन्हीं लोगों को होगा, इसलिए वो लोग जैसे समझा देते हैं भाई कंपनी कुछ भी कर सकता है आप लोगों के साथ। तो ये चीज़ आप लोग समझ के रखो, नहीं तो आप लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पर अत्याचार होगा, बहुत ज़्यादा जो है हैरेसमेंट होगा। आप लोग सोच भी नहीं सकते कितना हैरेसमेंट होगा। अगर आप लोग निकलना चाहते हो तो मैंने जो भी चीज़ें बताया आप लोगों को, वो चीज़ आप लोग अपने दिमाग में रखो और आप लोग ये सब चीज़ें भूल जाओ कि आपने लोन लिया है, पेमेंट करना है, बस वो चीज़ अपने दिमाग रखो कि भाई ये हैरेसमेंट कर रहे हैं, ये सब दिमाग में रखना नहीं है। पेमेंट करूंगा, मेरा टाइम होगा, पैसा होगा, मैं पेमेंट कर दूंगा, बस यहीं पे बात खत्म, ठीक है। दोस्तों I hope कि इस वीडियो से आप लोगों को सही तरीके की जानकारी दे पाया हूं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूले। तब तक के लिए चलते रहो, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।